संसद परिसर से इस वक्त की सबसे बड़ी खबर, यानी पाँच दिनों का जो स्पेशल सेशन है उसमें जो लिस्टेड बिल है उसके अलावा भी कुछ महत्वपूर्ण बिल लाए जा सकते हैं। मैं सीधे यतेंद्र से इस वक्त समझूंगी कि कौन-कौन से ऐसे बिल हैं जिसको लेकर इंटरनल मीटिंग चल रही है इस वक्त।
देखिए, शाम को साढ़े छह बजे कैबिनेट की मीटिंग होगी, उससे पहले ही प्रधानमंत्री मोदी और गृह मंत्री अमित शाह से सरकार के वरिष्ठ मंत्री मिले, यानी कि मंत्रणा लगातार चल रही है।
pension पर आज प्रधानमंत्री मोदी ने पूर्व सरकारों पर जमकर निशाना साधा।
इस प्रस्ताव की अनुमति दी जाती है। मैं सभी दलों के नेताओं से चर्चा कर कर और नियमों के तहत उचित समय पर चर्चा करने की तिथि से आप सबको अवगत करा दूंगा।
EPS 95 pension धारक व केंद्रीय कर्मचारी को लेकर बहुत ही अच्छी खुशखबरी आ चुकी है। उन सभी के हक में केंद्र सरकार ने बहुत बड़ा फैसला किया। EPS pension पर आखिरी फैसला आज जारी हुआ। इस तरह की बड़ी आप सभी pension धारकों के लिए अपडेट आ रही है। साथ में आपकी ओल्ड pension को लेकर भी बहाली को लेकर लेटेस्ट ताज़ा अपडेट आ चुकी है, जिसके अनुसार केंद्रीय कर्मचारी pensioners है उनके साथ में ओपीएस pension धारक वो चाहते हैं कि जिन राज्यों के अंदर ओपीएस बहाल किया जाए उन राज्यों की लिस्ट भी सरकार ने जारी की है। इस तरह की बड़ी अपडेट आ रही कि आपको जल्दी ओपीएस का सरकार बहुत बड़ा यानी कि अच्छा फायदा देने जा रही है। इसको यानी कि जो ओपीएस, एनपीएस और डीए को लेकर कैबिनेट की आज बड़ी बैठक हुई, इनके अंदर आप सभी के लिए लेटेस्ट तीन बहुत बड़ी नई घोषणा की गई है, जिसके बारे में बताने वाले हैं आज के इस वीडियो के अंदर आपको पूरी विस्तार से जानकारी कि कौन कौन सी सरकार ने तीन नई लेटेस्ट आपके लिए घोषणाएं जारी की है, जिसको लेकर आदेश भी जारी किया है और साथ में आपकी EPS pension भुगतान को लेकर भी ताजा बड़ी अपडेट आ रही है, जिसके अनुसार आप सभी का pension का भुगतान किया जाएगा। तो कब आपका खाता में pension का भुगतान किया जाएगा और कितनी आपको फाइनली pension मिलेगी और साथ में आपकी जो अन्य मांगे उनको लेकर क्या-क्या घोषणा की गई। साथ में आपको बता दें कि आपकी एक और भी नई योजना का साथ में यानी कि ईपीएस के pension धारक उनको फायदा देने को लेकर घोषणा हुई है, तो उनके बारे में भी बताने वाले हैं। साथ में नई लिस्ट जारी हुई है और pension का बजट कितना जारी हुआ है, तो इन तमाम यानी कि सारे यानी कि जानकारी इसके बारे में देने वाले, जो आपके मन में ऐसे बहुत सारे डाउट होंगे कि कितनी pension मिलेगी और फाइनली कितना सरकार बजट जारी करेगी और ओपीएस को कब बहाल किया जाएगा और डीए में कितनी पहली बढ़ोतरी होने वाली है। तो इन सारे मुद्दों के बारे में आज के इस वीडियो के अंदर आपको कंप्लीट विस्तार से जानकारी बताने वाले हैं, तो आप इस वीडियो को आखिर तक देखते रहिएगा। तो आपकी pension को लेकर सबसे पहले बात करते हैं कि ओपीएस को लेकर क्या अपडेट आ रही है, जो यानी कि काफी लंबे समय से ओपीएस वाले को लेकर कर्मचारी वर्ग काफी लंबे समय से आंदोलन और रैली करते आ रहे हैं। उनका कहना है कि जब तक सर, जब तक सरकार ओपीएस की बहाली नहीं करती है तो तब तक हम यानी कि पीछे हटने वाले नहीं हैं। हम सरकार को यानी कि यही आखिरी संदेश है कि जब तक सरकार ओपीएस को बहाल नहीं करेगी तब तक यानी कि हम बड़ा यानी कि आंदोलन करेंगे और जब तक सरकार को ये ओपीएस को लेकर यानी कि झुकना ही पड़ेगा, सरकार को ओपीएस की बहाली करनी ही पड़ेगी, तब यानी कि हम मानने वाले हैं। इस तरह का उनका बड़ा ऐलान है कि अगर सरकार इसी यानी कि सत्र के अंदर यानी कि इसी महीने के अंदर ओपीएस को बहाल नहीं करती है तो अगले महीने बहुत बड़ा यानी कि उन्हें नुकसान झेलना पड़ सकता है। और यानी कि उनको लेकर या जो ओपीएस का बहाली को लेकर pensioners का कहना है कि ओपीएस सरकार बहाल नहीं करती है तो हम बहुत बड़ी यानी कि रैली करने वाले हैं, बहुत बड़ा संघर्ष करने वाले हैं, जिसको देखते हुए सरकार को झुकना ही पड़ेगा। और आपकी यानी कि pension को लेकर फिलहाल अपडेट आ रही है जो ओपीएस को लेकर कुछ राज्यों ने ओपीएस को बहाल किया है, जिनको देखते हुए बाकी राज्यों के जो pension धारक हैं उनका कहना है कि अगर पाँच राज्यों के अंदर सरकार ने ओपीएस को बहाल किया है तो बाकी राज्यों के अंदर ओपीएस को बहाल क्यों नहीं किया जाता है। अगर पाँच राज्यों के ओपीएस बहाल किए जाने पर भी उन्हें आर्थिक बोझ नहीं पड़ता है तो बाकी राज्यों में आर्थिक बोझ कैसे पड़ेगा और सरकार पर आर्थिक बोझ कैसे बढ़ेगा और अर्थव्यवस्था को कैसे नुकसान होगा। अगर पाँच राज्यों में इस यानी कि ओपीएस को बहाल किया गया है तो उनके अंदर क्या आर्थिक बोझ नहीं आएगा, उन्हें यानी कि अर्थव्यवस्था का सामना नहीं करना पड़ेगा। यानी कि इस तरह का उनका कहना है कि सरकार को ओपीएस का बहाल करना ही पड़ेगा, जो ओपीएस की उनकी मांगे हैं उनको सरकार को मंजूरी देनी ही पड़ेगी। तो इसको लेकर अपडेट आ रही है कि जल्द इसको लेकर 10 अक्टूबर को फिर कैबिनेट की एक बड़ी बैठक होने वाली है, जिसके अंदर आपकी यानी कि ओपीएस की बारी को लेकर फाइनल निर्णय लिया जा सकता है। इस तरह की आपकी ओपीएस को लेकर अपडेट आ रही है। बात करें आपकी ईपीएस pension को लेकर, तो ईपीएस के pension धारकों के लिए supreme court की तरफ से एक लेटेस्ट अपडेट आ रही है कि आपकी एनपीएस है उसके साथ साथ यानी कि ईपीएस जो pension बढ़ोतरी है उसको लेकर बहुत बड़ी यानी कि आज चर्चा हुई, सीबीटी की बैठक हुई और कैबिनेट की बैठक हुई। उसके अंदर ईपीएफओ ने एक नया सर्कुलर जारी किया है, जिसके अनुसार आपकी eps pension में दो बहुत बड़े बदलाव होने वाले हैं, आपकी eps minimum जो pension मिलती है उसमें और आपकी सैलरी लिमिट में, जिसको लेकर कर्मचारी काफी लंबे समय से संघर्ष कर रहे हैं, उन सभी को बहुत बड़े यानी कि supreme court और ईपीएफओ शानदार तोहफा देने जा रहा है। उनकी pension में बम्पर इजाफा होने वाला है और आपकी दो जो बदलाव होने वाले उनके बारे में बताने वाले हैं। यह भी कैबिनेट की बैठक के बाद ही यह यानी कि आदेश जारी हुआ है supreme court के द्वारा सीबीटी की बैठक में। पहले कैबिनेट की बैठक में यह फैसला लिया गया कि जो ईपीएस के pension धारकों को फाइनली कितनी pension दी जानी चाहिए और साथ में उन्हें कौन-कौन सी अन्य सुविधाओं का फायदा दिया जाना चाहिए। इसको लेकर कैबिनेट की बैठक के अंदर आपकी दो मांगों को मंजूरी मिली, जिसके बाद सीबीटी ने भी इन मांगों को मंजूरी दी है। जैसा कि आपकी minimum pension की बढ़ोतरी को लेकर मांग थी कि minimum pension एक हज़ार रुपये से बढ़ाया जाए, तो उसे बढ़ा करके अब नौ हज़ार रुपये करने को लेकर अपडेट आ रही है, जिसके अनुसार आपको अब minimum pension एक हज़ार रुपये की जगह नौ हज़ार रुपये मिलेगी। साथ में आपको डीए यानी कि जो आपको वर्तमान में डीए महंगाई भत्ता मिलता है उसमें भी बढ़ोतरी मिलेगी। इस तरह की अपडेट है। साथ में आपकी मांग थी कि पंद्रह हज़ार रुपये की जो सैलरी लिमिट के हिसाब से जो कर्मचारियों की वर्तमान में वेतन की गणना की जाती है, इस लिमिट को खत्म किया जाए, तो इसको लिमिट है जो पंद्रह हज़ार की उसको भी खत्म किया गया है और इसके जगह अब नई आपकी लिमिट है जो पच्चीस हज़ार रुपये या फिर इक्कीस हज़ार रुपये लागू करने को लेकर अपडेट आ रही है। इन दो में से एक सैलरी लिमिट को अपडेट है जिसके अनुसार लागू की जा सकती है, या फिर इक्कीस हज़ार रुपये की फाइनली लागू किया जाएगा और या फिर पच्चीस हज़ार रुपये की लागू की जाएगी। वर्तमान में इसको लेकर अभी तक ऑफिशियल पुष्टि नहीं हुई है कि आपकी कितनी सैलरी लिमिट लागू किया जाएगा। जो कर्मचारी वर्तमान में जिनका मूल वेतन पंद्रह हज़ार रुपये से अधिक है, अगर वो eps pension लेना चाहते हैं, जो ईपीएफओ के अंदर ईपीएस फंड में पैसा जमा करना चाहता है, तो वर्तमान में उनके लिए अच्छा यानी कि मौका नहीं है, क्योंकि उनका सैलरी लिमिट जो वर्तमान में बीस हज़ार रुपये है, तो उनको पंद्रह हज़ार रुपये की लिमिट से यानी कि जो ईपीएस में जो pension ईपीएफ होता है उसमें फंड में पैसा जमा किया जाता है, तो उन्हें यानी कि सैलरी लिमिट अधिक होने पर भी उनका सैलरी लिमिट वर्तमान में सिर्फ पंद्रह हज़ार रुपये ही माना जाता था। अब उनको लेकर यह बदलाव होने वाला है। अगर आपकी पच्चीस हज़ार रुपये की सैलरी लिमिट है या फिर बीस हज़ार रुपये की है, तो आपको यानी कि सैलरी लिमिट पच्चीस हज़ार रुपये का लागू किया जाएगा, जिसके अनुसार आपका pension की गणना की जाएगी, उस हिसाब से आपको pension मिलेगी। आपकी pension को लेकर ये दो बहुत बड़े बदलाव हुए हैं, जिसके अनुसार आपको यानी कि जो आपकी EPS pension है उसमें ये दो बहुत बड़े बदलाव देखने को मिलेगी। minimum pension को नौ हज़ार रुपये करने को मंजूरी मिली है। साथ में आपका जो यानी कि जो आपका जो वेतन लिमिट है, जो पंद्रह हज़ार रुपये का सैलरी लिमिट, उसमें भी बदलाव हुआ है। इस तरह की अपडेट आ रही है। साथ में बात करें कि ये फायदा किन किन pension धारकों को मिलेगा, क्या सभी pension धारक इसका लाभ उठा पाएंगे या फिर नहीं। इसके लिए आपको यानी कि तीन शर्तों को पूरा करना पड़ेगा, जैसा कि आपको 10 साल का कंट्रीब्यूशन कंप्लीट होना चाहिए आपका, और साथ में आपकी एज भी अट्ठावन साल की कंप्लीट होनी चाहिए। और आपको यानी कि बता दें कि अगर आप ईपीएफओ के मेंबर हैं तो इसका फ़ायदा उठा पाएंगे, अगर नए हैं तो आपको पहले यानी कि जो पैसा 10 साल तक का कंट्रीब्यूशन कंप्लीट करना होगा, उसके बाद ही आप इस यानी कि pension का लाभ उठा पाएंगे। फिलहाल जो कर्मचारी इन तीन शर्तों को पूरा करते हैं, जिसकी एज अट्ठावन साल कंप्लीट हो चुकी है और उनका 10 साल का कंट्रीब्यूशन कंप्लीट हो चुका है, और बात करें अगर आप ईपीएफओ के मेंबर हैं तो आप यानी कि फॉर्म भर सकते हैं नौ हज़ार रुपये की minimum pension को लेकर, तो आपको नौ हज़ार रुपये की pension मिलेगी। इसके लिए आपको यानी कि ये फॉर्म भरना होगा, जो कि आपको minimum pension के लिए कुछ नहीं बाकी करना होगा। तो इस तरह की आपके लिए अपडेट है कि अगर आप इन तीन शर्तों को पूरा करते हैं तो अधिक pension भी प्राप्त कर सकते हैं। बाद में बात करें आपकी pension को लेकर, जो भेदभाव को लेकर जो काफ़ी लंबे समय से कर्मचारी यानी की समस्या का सामना कर रहे हैं, इस तरह की साथ में एक घोषणा हुई है कि कैबिनेट की बैठक के अंदर कि आपका जो pension का भेदभाव है उसे पूरी तरह से खत्म किया गया है। pension का भेदभाव अब आपको नहीं करना पड़ेगा, यानी कि pension के भेदभाव से आपको बड़ी छुटकारा मिला है। और आपका डीए को लेकर फाइनली इस तरह की अब वर्तमान में देखा जाए तो पिछले आंकड़ों को तो इस तरह का अनुमान लगाया जा रहा है कि आपका डीए में चार फीसदी से यानी कि पाँच फीसदी बढ़ोतरी देखी जा सकती है। कुछ मीडिया रिपोर्ट के अनुसार ऐसा दावा किया जा रहा है कि आपके डीए में तीन फीसदी की बढ़ोतरी होगी। कुछ मीडिया रिपोर्ट के अनुसार ऐसा माना जा रहा है कि आपके डीए में चार फीसदी की बढ़ोतरी होगी। वर्तमान में इसको लेकर कोई अभी तक यानी कि क्लियर फैसला नहीं हुआ है। तो इस तरह की आपके लिए फिलहाल यानी कि डीए को लेकर कुछ अच्छा यानी कि अपडेट नहीं है। वर्तमान में जो बयालीस फीसदी उसी को लेकर आपको वर्तमान मिलेगा। अगले जो डीए को लेकर ऐलान किया जाएगा कैबिनेट की बैठक के अंदर फाइनली जो निर्णय लिया जाएगा उसके बाद ही आपको यानी कि फाइनली जो डीए को फायदा मिलेगा, जो पचास फीसदी मिलेगा या फिर छियालीस फीसदी। वर्तमान में अब आपको बयालीस फीसदी मिल रहा है, उसी के हिसाब से भी मिलेगा।